Patna के Gandhi Maidan के पास दो लड़कों को लड़की को आई लव यू बोलना बड़ा ही महंगा पड़ गया। जी हाँ, आप देखना शुरू कर चुके हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। Patna के Gandhi Maidan गेट नंबर सात का ये मामला है, जहां पर दो नाबालिग लड़कियां बैठी हुई थी। तभी कुछ मनचले वहां पर आते हैं, दो की संख्या बताई जाती है, और लड़की को आई लव यू बोल देते हैं वो लोग। जिसके बाद कुछ दूर पर ही उनके परिजन भी थे, लड़की के परिजन। उन लोगों ने उन्हें, उन लड़कों को पकड़ लिया और पकड़ने के बाद थाने में, Gandhi Maidan थाने में एक प्राथमिकी दर्ज हो गई और लड़कों को पुलिस की गिरफ्त में दे दिया गया। तो ये मामला है जहां पर आई लव यू बोलना लड़कों को काफ़ी महंगा पड़ गया है। पुलिस ने उठा लिया दोनों को और अभी हवालात में बंद है। सबसे पहले सुनिए पुलिस अधिकारी क्या कुछ कह रहे हैं।
दो युवक को पकड़ा गया है, किसी लड़की के को है आई लव यू बोलने के बाद, क्या मामला है?
कल दिनांक पंद्रह नौ चौबीस को संध्या में गेट नंबर सात के पास Gandhi Maidan में दो नाबालिग बच्ची बैठी हुई थी, जिसे दो मनचले युवक आकर आई लव यू बोलकर और उसका वीडियो बनाने लगे। दोनों नाबालिग बच्ची के गार्जियन अगल बगल में आसपास में थे, तो वो दोनों युवक को पकड़ लिया और पकड़कर थाना लाए और लिखित आवेदन दिया है, जिस पर प्राथमिकी दर्ज कर अग्रिम कार्रवाई की जा रही है। मैं वैसे मनचला युवकों को सचेत कर देना चाहता हूँ, मेरी पेट्रोलिंग Gandhi Maidan के बाहर और अंदर चौबीस घंटा रहती है। यदि किसी लड़की के साथ छेड़छाड़ करेंगे तो उनका चरित्र खराब हो जाएगा, इसलिए वैसे लोगों को, ऐसे युवकों को, पढ़ने लिखने वाले युवकों को मैं सावधान कर देना चाहता हूँ।
घूमने के लिए युवतियाँ लोग आई थी Gandhi Maidan.
वो दोनों बच्ची अपने गार्जियन के साथ, शायद हो सकता है मेला लगा हुआ है तो मेला देखने आई होंगी और इसी में बैठी हुई थी और गार्जियन बगल में बैठे हुए थे, बगल में किसी से बात कर रहे थे। इसी बीच में दो लड़का आकर के आई लव यू बोला।
दोनों युवकों को गिरफ्तार कर लिया गया।
हाँ, दोनों युवकों को पकड़ लिया गया है, गार्जियन लोग खुद पकड़ के और उस पर कार्रवाई की जाए।
इस तरह के जो आई लव यू बोलते हैं उस पर पुलिस अब सख्त कार्रवाई कर जा रही है।
हाँ, पुलिस सख्त कार्रवाई करेगी। पुलिस की चौबीसों घंटा Gandhi Maidan के बाहर अंदर मेरी पेट्रोलिंग चलते रहती है। ऐसे मनचले युवकों पर कड़ी निगरानी।
सुना आपने, लड़कों को ये भनक नहीं थी, ये पता नहीं था कि लड़की के साथ उनके परिजन भी हैं, उनके गार्जियन भी हैं, वरना ऐसी हरकत वो नहीं करते। खैर, मनचलों का आतंक काफ़ी बढ़ गया है। Gandhi Maidan ही नहीं, पूरे Patna में मनचलों का आतंक काफ़ी बढ़ा हुआ है।
लड़कियों के साथ कमेंटबाजी होती है और अब तो पर्व त्यौहार का समय आ रहा है तो ऐसी घटनाएं खूब होंगी अभी आने वाले समय में। तो पुलिस को इसमें भी मुस्तैदी रखनी पड़ेगी कि मनचले किस तरीके से घूमते हैं मस्ती में और लड़कियों पर कमेंट करते हैं, यहाँ तक कि आई लव यू तक बोल देते हैं। काफ़ी कुछ हो जाता है यहाँ पर। तो आई लव यू बोलना, सिर्फ आई लव यू उन्होंने बोला था और महंगा पड़ गया। परिजनों ने उसे पकड़ लिया और उसके बाद थाने लेकर चली गई और थाने में अच्छी खिदमत हुई है उनकी। तो Gandhi Maidan गेट नंबर सात का ये मामला है। वैसे मामला कई जगहों से आता है, कई जगह लड़कियां बोल नहीं पाती और कई जगह लड़कियां अकेली होती है, गार्जियन उनके साथ नहीं होते हैं। पुलिस भी पहल कर रही है, ऐसा नहीं है कि पुलिस हाथ पर हाथ धरे बैठी है, बहुत सारे काम किए जा रहे हैं। अभी एक नया जो है वो अभियान चलाया गया है पुलिस द्वारा। 112 का जो नंबर है, जो इमरजेंसी नंबर है पुलिस का, वहाँ पर कॉल कर सके लड़कियाँ और महिलाएं रात में, अगर वो कहीं फंस गई है, उन्हें ऑटो नहीं मिल रहा है या फिर कोई दिक्कत उन्हें आ रही है तो घर तक उन्हें ड्रॉप किया जाएगा। 112 की गाड़ी में वो आराम से सुरक्षित होकर पुलिस वालों के साथ जा सकती हैं। तो कई पहल किए जा रहे हैं, आ, लेकिन मनचलों की जो आदत है वो नहीं सुधर रही है। इसमें एक बड़ा रीज़न ये भी आता है कि जिस तरीके से नशे का कारोबार बढ़ा है, जब से शराबबंदी हुई है, सूखे नशे का कारोबार काफ़ी बढ़ गया है और सूखा नशा कर कर के ये लोग काफ़ी आपराधिक घटनाओं को भी अंजाम देते हैं। ये भी बात सामने आई है बीते दिनों जिस तरीके से अपराध का ग्राफ बढ़ा है बिहार में, तो उसमें एक बात जो सामने आ रही है निकल करके कि नशा करके लड़के जो हैं, कम उम्र के लड़के, वो क्राइम करते हैं। ये भी एक क्राइम ही है जिस तरीके से नाबालिग लड़कियों के साथ छेड़खानी, फिर उन्हें आई लव यू बोल देना। तो इस तरीके के मामले सामने आ रहे हैं। पुलिस को इसमें मुस्तैदी दिखानी होगी और पुलिस को कुछ और ठोस कदम उठाने होंगे ताकि मनचलों को ये डर रहे कि आगे चल के वो अगर किसी लड़की को छेड़ते हैं या फिर कुछ भी कमेंटबाजी करते हैं तो फिर मुश्किल में पड़ जाएंगे वो। ये एक दहशत, ये एक डर होना चाहिए उनके दिमाग में। तो अब इसके लिए देखते हैं कि पुलिस क्या कुछ करती है। अभी तो फिलहाल उन लड़कों को पकड़ लिया गया, गार्जियन ने ही उन्हें पकड़ लिया और पुलिस के हवाले कर दिया। अब सोचिए अगर गार्जियन उनके साथ नहीं होते तो लड़के छेड़खानी भी कर सकते थे उनके साथ। खैर ऐसी कोई बात हुई नहीं, सिर्फ आई लव यू बोलना बड़ा ही महंगा पड़ गया लड़कों को। पटना से रोहित की ये रिपोर्ट है। तमाम अपडेट्स आपको हम देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।